अलो अब्रोवन सभी का स्वागत है सभी को जोहार और जारकन प्लीस से कुछ कॉस्सन्स उठके आ रहे हैं जैसे कुछ कॉस्सन्स को मैं ले चुका हूँ तो मैं अभी आपको क्लियर करने वाला हूँ काकि बच्ची बहुत परिशान है जानकारी के अभाव में जात्र बहुत कर पाईते फर्म तो अब जो है आप कितना के भी हो आपको कोई पूर्डम नहीं होने वाला है टेंसन नहीं लिजे टेंसन मुक तुराना है आपको ठीक है पहला कोस्न में क्लियर यहां कर चुका हूँ ऐसा आसा रखता हूँ दूसरा कोस्न है कि एड्मिट कार्ड खो गया ह दूसरा आपका क्लियर हो गया वाली के जिता लागत है तो आपको कहां परिशान होना है भाई सबका जोइनिंग होगा कैसे बिलिस्ट निकले केस में एड होना है तो परिशान नहीं हो ये केस में एड होके कोई फ्यादा नहीं है पंचायत सचीव का भी जीता जाकता उधरन आप देखिए कुछ लड़के जो है लेके सुप्रीम कोड गया था ठेकिन डिस्जर्म क्या हुआ सबका आया उसी तरह आपका भी होना है मैला सेट मिलेगा तो सबको मिलेगा नहीं मिलेगा तो किसी को नहीं मिलेगा मेडिकल होगा क्या तो मेडिकल देखिए 100% होगा मेरे ख्याल से क्योंकि एक साल अगर डिफेंस में आपका टाइम हो जाता है तो उससी में मेडिकल सभी स्ट्रेंट्स का लिया जाता है तो आपको ये भी क्लियर हो गया होगा कि मेडिकल होना है लगबग लगबगता है वहाँ पे बताएंगे, 24 फर्वडी को, वो जवाब क्या वहाँ पे देंगे, वो देखने वाली बात होगी, सरकार का वकिल क्या जाके वहाँ बोलेगा, कोई भी लेटर लेके वहाँ पे, नहीं जाने वाला है, तो उसके लिए निस्चित रही है, सुप्रीम कोट को वही है ये क्लियर होगी है क्या जवाब मिला फिमेल सीट मिलेगा तो यहां देखिया है मैन जो मुद्धा वही है कि फिमेल सीट को ही लेना है बाकी जो 445 सीट जो जोइनिंग इसू होने के बाद जोइनिंग लड़का नहीं किये है वो तो अलग माली बात है वो तो मिलना ही है लेकिन महिला सीट जो मिल जाएगा तो फिर नमर उफ स्टुएंट्स जो है स्टुएंट का संख्या जादे हो जाएगा ठीके तो महिला सीट जो है वो भी मिलनाता है क्योंकि मनुष्टनन सर ने स्वरब कुमार जो उतर प्रदिस वाला था उसको एड़ किया है और सेम मैटर उसमें भी वही है कि फिमेल सीट के लिए वहाँ पे लड़ाई लड़ी गई थी और उसमें जीत उसको मिला है और सुप्रिम कोट के माद्यम से ही जीत दिया गया तो आपका भी सुप्रिम कोट में केस है तो आप निश्चित रहिए कि जीत तय है इतना तो मैं आपको बता सकता हूँ कि जीत लगभग लगभगता है लेकिन अभी भी जो है सही लाए रस्ते पे चलने की जौरत है और सुप्रिम कोट से ही कुछ होगा मैं आपको फिर एक बढ़ बता देता हूँ दूसरा कोई रास्ता दूसरा कोई उपाई नहीं है कुछ भी आपका होने का जारकन प्लीस 4-2-4-15 का अगर कुछ भी होता है तो सुप्रिम कोट से ही होगा और जैन्वीन है और मुद्दा आपका किलियर है कि आप मांग महिला सिट है और महिला सिट का जज्जमेंट सुप्रेम को दे चुकी है तो उस इस्तिती में आपका सेलेक्शन लगबग लगबग पका है तो अस्थिरता बनाएके रखिए कोई भी हडबढ़ाने का जोरत आपक और नहीं है मैं साफ तोर पर यहीं बोलूगा कि आप भी समझदार है मुझे पता है कि अभी जो है उतेजना काफी जादे बढ़ जाती है कि केस में एड होना है नहीं होना है तो केस में एड होने से आपको कोई फैदा नहीं होने वाला है उसके आपके एक छाब के से सेखालंग को साइसे हैं मैं जानता हूँ का आप एक्स्प्रिएंश एंपको मालूम है फिर भी उतेजना के चलते हैं परिशान होते हैं और झारम से सेटमेशंग्न का हएैं ऍ Common Ben seconds on आप case में add होईए नहीं होईए अगर judgment आता है आपके पक्ष में आता है तो निस्सीत तोर पर सभी का जवाब लगना है एच वाला मुदा क्लियर हो गया है, admit card हो गया, list नहीं निकला है, समिकी सुची हो गया, case में add होना है document verification वाला क्लियर हो गया, medical होगा, सुप्रीम कोड को क्या जवाब दिया जैसे सकी ये भी क्लियर हो गया और भी अगर को सेन आपके समक्ष अगर आता है तो आप बेजी जग मुझे कोमेंट करके पूश सकते हैं आसा करता हूँ कि इतना कोस्टिन को मैं क्लियर कर दिया हूँ आपके सामने बहुत सौट टाइम में क्यूंकि मैं जादे टाइम आपका लेता नहीं हूँ और बहुत कम बुरा होने की इस्तेती पइदा नहीं होना है और एक बात है, यही होगा आपको बिझेकवट फैरिया था करेटाने बदाने मी करें मैं 2 है तो जाने से क्या दिख्कत है अगर नमर ऑफ इस्टुएंट जादे होंगे तो वहां जाके घूम कियाने से क्या दिख्कत है क्योंकि यह यह आंतीम लड़ाई है इसके पर आपको चाने का जोनत्मा नहीं पड़ेगा मैं आपको बताता हूं क्योंकि सुप्रिम कोट के लड़ जन्मा जैसे को जुगाई जा सकेगा ऑच से जाके कि कार होंगे कि मैं कहना क्या चा रहा हूं है जैसे का कशुम को मैंने यहां जवाब मैंने दे दिया है आ सांफ पर्षस्ट हों के मेरे जवाब मोई बताइए का जब देधर devotion को बढ़े बिए दूँगा, इसके लिए आपने सितर ये चैनल पर अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब आप स्काइब लीजेगा बेल आइकोन को दबा लीजेगा मिलते हैं आप सबसे एक नेक्स्ट वीडियो में इस दरह इंपोर्टन वीडियो के शाथ आप सभी का धन्यवाद, आप सभी का सुक्रिया वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद आपका